नमस्कार मैं एक्ता गहरवार, BCN News की खास मुलाकात में आप सभी का स्वागत है आज हमारे साथ है बहुत ही खास शक्स, दे यंगेस्ट योग गुरू डॉक्टर शिल्पाचन ने आप थोड़ा चौगे होंगे कि इतनी कम उम्र में कोई योग गुरू कैसे बन सकता है तो ये बिल्कुल सही है, डॉक्टर शिल्पाचन ने अपने हुनल से, अपनी कड़ी महनत से ये उपाधी हासिल की है आज वो एक आमरोली योग पिट संस्तान चला रही है, साथ ही इस क्षेतर में एक महिला होने के नाते उन्होंने अपना नाम काफी आगे लाया है और ये महिलाओ के लिए एक सम्मान की बात है माम आपका कारेकर में बहुत-बहुत स्वागत है दर्शे को यदि आपको आज की भागदोर वाली जिन्दगी में स्टेबल रहना है, निरोगी रहना है तो हमें सबसे पहले योगा करना बहुत जरूरी है क्योंकि योगा से हम हमेशा खुश रहते है, मानसिक तनाव से दूर रहते है साथ ही आज के कोरोना काल में हमें सुरक्षित रहना है, एकदम फीट रहना है तो हम कैसे रहे, योगा भास कैसे करे, सात्विक आहार कैसे ले इन सभी बातों पर हम आज डॉक्टर शिल्पा चंडेवान से चर्चा करेंगे मां हमारा पहला सवाल यही है कि आपने योगा की शुरुवात कैसे की योगा की शुरुवात मैंने प्रोफेशनली आसे दास सल पहले की थी मेरी मेरे घहर में शारा करते हैं और युक्या से इंट्रेस्टर्स का इसम एवनने मैं इडिशन स्टार्टर्टीया की खुवषया तो किन हिytic में पहिला नमबर लाना था तो मैं आटमेटिकल ला पाती थी क्योंकि वो कॉन्फिडेंट अंदर से आता था मुझे गोर्मेंट जॉब होसिल करना था तो मैंने बहुत कम समय में हसिल कर लिया तो जो भी जिन्दगरी में सोच ती गई तो अटमेटिकली वो जल्दी मुझे म योग का एक पावर बोलिये या एक वो उर्जा बोलिये कितने सालों से वो मैं कंटिन्यू कर रही हूं और इसको दस साल पहले इसको मैं ने प्रोफेशनल में डाला और आज मैं एज योग गुरू मेरे अमरोली योग पिट में और इंस्टूट में दोनों या आपर सेवा लेकिन आपने शुरुवात तो की लेकिन सबसे पहले आपको प्रेढ़ना किसे मिली कि आपको लगा कि हमें यह सब करना चाहिए करके वैसे तो प्रेढ़ना मुझे बहुत लोगों से मिली मेरे जिंदगी में बहुत से गुरू है क्योंकि मैं अलोवर इंडिया ट्रावलिं है और शिक्षा ग्रहन करके मुझे एक नया इंसन बनाया है नय शेत्र में जाकर हम किस तरह से नय ने इस पर हासिल कर सकते तो एसे बहुत से लोग प्रेढ़ना दायक रहे है और पहली बात तो अगर आप बोलना चाहेंगे तो मेरे खुद के पिताजी थे क्योंकि डेली मे सब्सक्राव से लेकर आजाब देश विदेशों तक पहुंची है तो यह जो ट्रावलिंग है आपका करने में आपको कहीं सारे पढ़ाव पार करने पड़े होंगे कहीं सारी समस्याओं का चुनोतियों का सामना करना पड़ा होगा तो आप थोड़ा हमारे दर्शकों को बत करने पड़ाव पड़ाव पारा था तो यह जो एक तास्क रुप में दिए और आज में हर एक हर साल में खुद के अंदर ग्रोथ देख रही हूं 2011 में किया हूँ अवरबाद में एक टीचर लगी फिर लेक्चरर हुई फिर खुद का यह किया तो हर साल में खुद में ग्रोथ देख रही हूँ घर वालों को भी पहले एक था कि योग में करके क्या मिलेगा जैंकि मैंने वह जोग के लिए में कर ली हूँ मैं इस प्रोफे हर से आज जो में एक भारत के हरे किसमे जाकर जो मेरा एक वर्क्शॉप चलता है सेमियर चलता है और अज कोवीट के समय मेरे इंटरनेशनल भी सब कारिये चल रहा है अलग अलग देशों में सब कुछ हो रहा है तो यह सब कुछ हुआ एक आत्मविश्वास और एक विचार के कारण है आपने सब कुछ सीखा बहुत कुछ अच्छी चीजे सीखी तो आपको कब लगा कि इसे प्रोफेशनल बनाना चाहिए इस चीज को मैंने पहले से प्रोफेशन रखा था जहां मुझे लगा जैसे रुद्धाश्रम है हैंडिकप स्कूल है मतिमंद स्कूल है जहा अगर हम सेवा ही सेवा भी जरूरी है पर एक समय तक तो मैंने इसको पाले सी रखा है जब से मैंने योग की शेत्र मैं अज़ प्रोफेशनल 2011 से ही मैं प्रोफेशनल हूँ और अभी अलग-अलग मैं खुद भी हूँ और मेरे अंडर मैंने ऐसे देड़सों से दोसों विद पढ़ाया उपनिशत पढ़ाया है तो हमारे दर्शकों को बताए कि योगा के साथ-साथ आध्यात्म भी जरूरी है इसके क्या फाइदे है ये थोड़ा हमारे दर्शक को बताईया जी आज की जो जन्रेशन है जा हम लोग है योगा को सिफिक फिजिकली देखेंगी योग म जीवन जो कोई घटना हो रही है जो हमको पता नहीं है फिर दिंक लेवल होता है कि यह तक है फिए इतना ही जीवन ए साफ ही होना चाहिए उसकी जो पिअने सब कुछ हमें हमारे भारतिय संस्कृति के शास्त्र में रताया गया है वेद और उपनिशत से आया है जो 2017-2018 में जब मैं आश्रम में बच्चों को पड़ाती थी वे अच्छा मेरे लिए समय ता यूकि मैं तब बहुत ज़ादा सोशल मेडिया सभी इसमें नहीं थी मैंने कि मैं अल्रेडी वर्किंग थी मुझे पता कि बच्चे जो मॉडर्न वाले हैं वो कैसे रहते हैं उनका कैसा लाइस्टायल है वो क्या-कै नया सिखते हैं वही चीजे मैंने वेदा वह इसको पढ़ाने की कोशिश की उनको भी समर क्यांप में जो आज के नए बच्चे जो हमें बहुत अच्छा लगा सुनकर साथ हमारे दर्शकों को बताइए कि अभी इस कोरोना काल में नियमित योगा भयास कैसा करना चाहिए हमें एकदम फीट रहना है सुरक्षित रहना है तो कौन-कौन से आसन करना चाहिए आसनों से भी जादा मैं आज के इस पर बोलना चा से के रहिए नियुक्त यह जाने का माध्यम बनाएं योंकि हम नहीं जानते कि अगरे पड़ के एंके और वारा परीवार में से या हमारे फामिली में से कोण जाएंगा कोण रहेगा तो कि अभी समय के सुछे हैने वाले हम यह समतंव उच्छते कर पायेंगे और यह सब करने के लिए आपको डेली एक समय निर्दारीत करना है कि मुझे करना यह हो, जैसे भूग लगी है, मैं खाना खा रही हूँ, प्यास लगी ही, मैं पानी पी रही हूँ, वैसे ही योग, योग को आप आसन के सोरूप में कीजिये, प्राणायम कीजिये, या ध्यान क है कि यह सब आप अगर कर रहे हो तो अच्छी बाते नहीं भी कर रहे हो तो अपने जीवन में विचार के सोरूप में बानसिक स्वास्ता की नहीं जरूर करें ताकि आप डेली इस में अगर आप बहुत जादा बीजी भी रहते हैं कुछ लोग बहुत जादा वरकिंग है करेंगे या आपको थोड़ा सा ब्रेक चाहिए है थोड़ा समय निकाल कर अपने पसंदीता सॉंग पर आप डांस करेंगे अच्छा स्वटीं होने के बाद में योग निद्रा करेंगे तो थोड़ा थोड़ा पी आप डेली पर क्योंकि योगा इतना वास्ट है योगा में इत सीखेंगे दो-दो मिनिट का भी करेंगे तो आपको लगे कि मैंने कितना अच्छा किया तल मैंने भुजंगासन किया आज मैंने गरुडासन किया आज मैंने ऐसा किया आज मैंने मेडिटेशन किया फिर मुझे ऐसा लगा तो आपकी लाइफ हब देखो क्यों कि हर दिन आप न अगर आपको बड़ा आदमी बनना है जो भी आद दरशक देख रहे हैं जो बच्छे है बुजुर्ग है जो वर्किंग है सबसे पहले तो एक ढाल ले कि अगर आपको जीवन में सक्सिस्फुल बनना है आपको बहुत जादा पैसा कमाना है या बहुत जादा कुछ भी हासिल करना है सबेरे जल्दी उठना है सुर्यास सुर्यास होने के पहले अगर आप उठते हैं आप रणिंग के लिए जाते हैं या वाकिंग के लिए जाते हैं योगा करते हैं जो भी आपको अच्छा लगे व वो वेब सीरीज बहुत दो बज़े तक देखते रहो फिर सो जाओ फिर सबरे उटो अगर आप इस तरह से करोगे तो कोई मतलब निकुल क्योंकि आजकर इंटरनेट है हमारे पास में सब कुछ अवेलेबल है अब हर चीज अगर जैसे कोई पढ़ाई कर रहे है वो दो साल बा बहुत अच्छे तरीके साफ उपयोग कर सकते है और यह जो योग का जो मैडम हां ने भी कोशन किया है उसको आप एंसर के सोरुप में इतने जिन्दगी भर आप अपको जी सकते है कि आप खुदी जानोंगे कि येस मैं क्या जिन्दगी जी रहा हूँ बिलकुल माम आपने अभी बहुत अच्छी जानकारी दी लेकिन जो अभी कोरोना काल चल रहा है साथ ही जो थर्ड वेव आने वाली है इससे लोग काफी डरे हुए हैं तो हमारे दर्शेकों को आप बताईए कि कोरोना काल में हम दो मिनिट में या पांच मिनिट में ऐसे कौन से आसन हैं हम कर सक सकते हैं या फिर आप थोड़ी बहुत एक्सेसाइज करके भी हमारे दर्शेकों को बता सकती है यस अभी कोवीट के इसमें जिसे वी बरसाती समय चल रहा है अभी विंटर भी आएगा तो हमको देखना है कि हमारे बोडी को हम किस तरह से इम्मुनिटी से अच्छा स्वस्त लोगी है यए मिले खाने में इसा लेना है जो के जीवा को अच्छा नुट्रीशन देगा यूकि जो आपके जीवा को अच्छा लगेगा वह वह अपकी हेल्थ के लिए अच्छा नहीं है सबेरे उठे बराबर अच्छे जूस लेना है अंको अनाज खाना है जैसे आप अगर यह लेंगे तो आपको इमुनेटी स्ट्रॉंग करेंगा दोपेर में आपको जो लगता है आपको जो में डायट आप ले सकते हैं और शाम को एक थोड़ा हमारी जो हाबिट है कि यह खाना है वह खाना है वह खाना है वह थोड़ा सापको टाइमीग चेंज करना पड़ेगा क्योंकि कहते हैं कि सबिरे का ब्रेकफास्ट यह एक राजा की तरह होना चाहिए और रात का खाना एक भीकारी की तरह है मतलब हल्का रहना जाहिए तो आप उसमें ले सकते हैं अच्छा द तैनना हम एक झाट रखातल में पतिते लियोंती हैं तब करने हमें दूसरा मुंत बादी 10 जिस को में 101 हमारे जीवन में साटी दिखी हैं जितने encent कि हम जितना हमारे हमारा जीवन मान होता है पाले से निर्तारीद होता है तो ज्यों सोच्छ से प्रेजंट में है हमारे हाथ में क्या है अच्छे एक्सेसाईस करना अच्छा डायट ले ऐफ रहना वी विछ्य रखनी यह हमारे हात में में हो उसके में झालyn तलया सकते आप तो आपको देखना है कि कौन सा आसन आपके लिए बेस्ट है, ऐसे ठरावी कुछ चुनिंद जो आसन है आप करें, प्रनायम अच्छे करें, मेडिडेशन डेली रखें, तो आप इस थार्ड में क्या कौन से भी वेव आने दीजें, अब अपने आपको स्ट्रॉंग ही रखें तो दिन भर की थकान हम दो मिनट में कैसे दूर कर सकते हैं इसके लिए कुछ टिप्स हमारे दर्शब को दीजिए अगर आपको एक अंदर से उर्जा लेनी हो तो एक टाइटन वाली प्रोसेस होती है, ताइटन किसमें क्या होता है, जैसे मैं यहां बैट कर हो, तो अपने उससे लेकर हेर टाइट थदु红़िया पॉड़ी को टाइट करोंगे यहां जासनी त्योंठी तो तो नीका बैटन जरूट इन नेक कर लेना है तन अंद टाइटन कर ले लिए s são यह हो गया पहला विक रिलाक्सेशन टेखनी दूसरा होता है अगर आपको पॉसिवल हो तो हर कुछ भी आप ब्रेक्फस्ट का रहे हो खाना खाने के बाद में अगर आपने जो भी खाना या जो भी कुछ पिया हो जूस वगरे पेट पर हाथ रखें पेट पर हाथ रखकर हमा आपको इतना सुवीदा है जैसे टाइम हो तो तीन बार उच्छा रण करें और ज्यादा टाइम है तो नौ बार भी कर सकते तो आपकी डूरेशन के उपर आप डिपेंड है लेकिन आप इसको दो मिट में भी कम्प्लेट कर सकते जैसे पेट पर हाथ रखा और लंबी गरी स आस लेकर करना है कि अ इस तरह से आप को जितना सामें है उससाब कर सकते हैं जिसको जैसे प्रॉब्लम रहता है या श्वास भर कर आता है जिसको बहुत दिक्कत जाती है ऐसे लोग इस तरह से ब्रेदिंग साथ को बाजू में लेकर जाए göz साथ आपके हाथ को अब कर सकते हैं इस तरह से भी कर सकते हैं आपको अपनी ब्रिधिंग पैटन पर ध्यान देना है तो आप इसको की वाद्यमी से भी कर सकते हैं इसको अजपा में मनी मन दवराना है जपा अजपा दोनों भी करना है पहले मूँ से बोलना है और बादने मनों में अकोश में और फिर मानसिक स्वरूप के लिए मकारा इस तरह से राइट हैंड को नॉस्टिल के नीचे रखे अजपा और अगर आप लेट कर इसको कर सकते हैं तो इसे कान बन करके भी आप मा का उच्छा रंग कर सकते हैं वह भी आपको काफी जो बच्चे हैं जिनको याद दाश अच्छी नहीं है इनको याद रखने है तो ऐसे सिच्वेशन में यह अच्छा अकारा उकारा मकारा बिल्कुल हमारे दर्शक देखकर काफी सीख भी गए होंगे हमें एक और पूछना है कि आज की जो जनरेशन है काफी उन्हें बुरी आदते हैं वैसन के आदी हो जाते हैं साथ ही अगर कुछ हुआ तो बहुत जली डिप्रेशन में चले जाते हैं ऐसे युवाओ को आप क्या पार्ग जो अच्छा लगता है उनके टेस्ट के लिए बना के रखा है तो इस तरह से जो कुछ है भगवान भगवान है वो इस तरह से नशा के इसमें कभी नहीं रह सकते लोगों ने जो बनाया हुआ है उनको लगता है कि वह भगवान करते हैं इसलिए हम करेंगे तो यह मानसिक्ता गलत है अचुली और दूसरी बात जिनके भी घर में लगता है कि उन्होंने बहुत जादे वैसन हो रहा या इसके अच्छी लिए उनके कारनिवोद उनका घर का एटमोसफियर होता है वह प्यूंकि उनके पैरेंस ही वह सब चीज लेते हैं वह देख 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 के बच्चों में आता है तो पहली बात इस अब शुरुवात उनके घर से होती है फिर फ्रेंड सरकल भी होता है जो कि एक ले अच्छी आगया ना स्मोकिंग किया है एक्सपरियेंस हुआ ना कैसे सुआशास लेती हुआ अपको यह हुआ तो उस चीज को एडिक्शन न बना के छोड़ दो और आगे चलो क्योंकि उसी चीज को आपकर जीवन में लेते रहोगे कि नहीं मैंने ऐसा क्यों किया या ऐसा ह और कुछ चाहिए आप नहीं हुगा तो आप जिंदगी में तरक्की नहीं कर पाहोगे अगर आपको बड़ा कुछ है तो आपको इन सबस्से जाना होगा या अगर अगर आपकी सराउंडिंग वैसे तो सराउंडिंग थो जोड़ना है कि स्टारिण में प्ट भोड़ा सा तो तिका भी पाता है क्योंकि पैसा कमाना तो हासिल करना या कमाना कोई बड़ी बात नहीं कोई भी कर लेता है लेकिन उसको मैंटेन रखना बहुत बढ़ी चीज होती है क्योंकि आजकल युआओ में बहुत कम है वरना आजकल आपने तो आशी की टू मुवी देखी होगी सबसे बहुत से उधारन है इसके मादम से आपको पता चलेगा कि आपकी जो हैबिट है वो बहुत इंपोर्टन है आप जिंदगी में सब कुछ कर लोगा लेकिन अपकी हैबिट अगर अच्छी नहीं है तो आप सब कुछ पाकर भी फिर से खोद होगी बिलकुल अभी भी भ सब्सक्राइब कर लोगों से जूजना पड़ा तो ऐसे लोगों से आप क्या कहेगी कि वो इस प्रॉब्लिम से कैसे बाहर निदिये पहले बात कोई की सिचुएशन में सरकार ने और सभी लोगों ने हेल्प किये हैं बिलकुल खाने के लिए तो कोई ये नी था हर जगा से क अंस्तान है जो हल्प करी रहे है दिन बीच में होता है ये हमारे ही होते हैं कि हमको ज्यादा कमाना है या ज्यादा हमारे जो प्लानिंग से क्योंकि सभी ने प्लानिंग किये थे कि हमको 2020 में ऐसा करना था वैसा करना था लेकिन सिचुएशन नहीं है तो अभी जो हम कर सकते उस पर ध्यान दे, युकि सारी दुनिया भी ठप पड़ी है, हना कुछ कर नहीं पाते हैं, ये समय में आप खुद के जरने के उपर, खुद के सेल्फ के उपर आप कितना डेवलप कर सकते हैं, अच्छे किताबे पड़े, आध्यात में कुछ नॉलेज ले, खुद के साधना क करें तो आप खुद का विकास कर सकते हैं, खुद का अटमेटिक लिए ध्यान देगे, डेली आप साधना करेंगे तो अपने आप आपको अंदर से आएगा, कि आपको जो भी बिजनेस कल तक नहीं भी चला होगा, या आपको जो भी प्रॉब्लम होगा तो आपके अंदर से अपने आपको समय दे, एक तो सवेरे दे सकते हैं, या रात को दे सकते हैं, सोने के पहले, कितना भी समय वैस्त हो अगर आप ऐसे समय दोगे तो जिन्दगी में कुछ भी हो, आप स्टेपल रहोगे, क्योंकि आज हमारी प्रात्मिक्ता स्वास्त है, आज कोवीड के इसमें हमारे कास्त में सब कुछ कम रहेगा चलेगा, लेकिन स्वास्त के इसमें हमको भरपूर चाहिए है, स्वास्त अच्छा रहना चाहिए, तो इसलिए हमको इस चीज़ पर ज़्यादा देना चाहिए, बिलकुल, माम आप डांस विद योगा भी सिखाती है, तो आप लोगों क खुंगरू, पान डमरू, डमरू, पाउस आलाग, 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 नेचर के साथ में खुद को ट्यून करना, हर एक चीज, मैंने जाना कि सिभ योग से नहीं होगा, जब हम संगीत, नृत्य और योग, तीनों को अगर ये करें तो सारा संसार आपको लगेगा कि इश्वर ही है, इश्वर से खुद में ही नहीं, आपको हर चीज आपको कनेक्ट होगी, तो यहाँ जो कनेक्शन है वो मुझे नृत्य के माद्यम से, क्योंकि नृत्य भी जब मैं स्टेज परफॉर्म करती थी भरत नट्यम केस में, तो अपने आप जब डांस करते हुए, मुझे एक जगार है कि मैं अलग-अलग देशों के साथ में अपनी जो नौलेज है, भारतिय संस्कृती है, जो नट्राज का जो सोरूप है, क्योंकि नट्राज ने जो करना की माद्यम से बताया था, वो मैंने मेरे रिसर्च की माद्यम से, आज मैं फॉरेंस के लोगों को टीच कर रह बिलकुल, यह तो बहुत अच्छी बात है, साथ ही हम जानना चाहेंगे कि आपके जो इस शेत्र है, स्पेशली योगा में, यूथ अपना रोजगार दिख सकते है, क्या या करियर बना सकते है, क्या हमारे दर्शब को बताइए आप, बिलकुल बना सकते है, क्योंकि मैं इसको अगर आपको पार्ट टाइम लेना है, पार्ट टाइम भी ले सकते है, फुल टाइम लेना है, फुल टाइम भी ले सकते है, आज केंद्र सरकार ने हर एक गाव में कॉंट्रेक्ट बेस पर जॉब निकाले है, आरोग्यवर्दनी में पासुरूपे मांधन की इसाब से हर गाव में आप अरोगे वर्दनी में योगा सिखाईए, उसका एक अच्छा कंसेप्ट है, उसका अर्निंग अच्छा होता है, आप अपना कॉलेज भी कर सकते हैं, साथ साथ ये भी कर सकते हैं, सिर्फ एक घंटा आपको देना होता है, तो इस तरह से अगर आप इसमें पार इसमें कर सकते हैं, तो ये योगा कल तक जो रुशियो मुनितक था, उसको भी प्रोफेशन में आ चुका है, तो हर कोई इनसान इसको कर सकता है, बिल्कुल, साथ ही माम हमें पूछना है कि वर्किंग वोमन के लिए अभी जो ये पिरेड है, बहुत ही टास्किंग पिरेड ह कहने का मतलब यह है कि उनका वर्क फॉम हो चुका है, जनरली जादा तर, तो उन महिलाओ को घर का भी काम करना पड़ता है, आफिस का भी काम करना पड़ता है, साथ ही उनके बच्चे है, उनकी वी देखवाल करनी पड़ती है, तो ऐसे situation में महिलाओ ने अपने आपको कैसे समय देना चाहिए या फिर वो स्टेबल कैसे रहे इसके लिए कुछ टीफ्स दीजिया यस पहले बात तो मेरे सभी महिलाओ के लिए मैं बोलना चाहूंगी कि हमने एक बहुत एक सब्सक्राइब करेंगे अगर अपने घर में पता रहना चाहिए अगर ममी डांस करेंगी ममी योगा करेंगी तभी हमको अच्छा खाना बना के देगी खुश रहेगी जग सब्सक्राइब करेंगे ममी अगर एक दिन ना किया एक डांस डांस ना किया ममी आज गुस्सा करेंगी यजजम district अज इसने अपना वर्क आउट किया है तभी अपना घर अच्छा रहे गागा अगर इसने मिस किया तो नहीं तो घर में अपनी अपनी लोगों की भी जिम्हेदारी बंकी है कि वह अपने घर की महिलाओं को सम्मान दे उनके कार्यों को यह कर अप्रिशेट करें और उन्हें ध सबी स्यों से जाना पड़ता है तो इन सब शीज में अगर आप एक ही चीज को बोलेंगी कि नहीं इसको यही करना जैसे आज की तारिक में देखिए अगर कोई मर्द ऑफिस से घर जाता है तो उसको गय बराबर उसको पानी मिलेगा चाय मिलेगा लेकिन लेडिस जाती तो गय बराबर अब अब फ्रेश हो के उसको किछन में जाना पड़ेगा तो यह सब जो है वह आज की कंडिशन में बदलना चाहिए क्योंकि आज लेडिस भी उतना ही काम कर रहे हैं जितना जेंस कर रहे हैं तो आपको वह भी इनसान है उसे भी एक अच्छी प्राइवसी चाह अच्छी थी फैमिली भी एक्छी स्ट्रोंग बरेगी आप हमारा देश और समात भी विकसित होगा आम आप जाते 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 जो न्यू से योगा सीख रहे हैं ऐसे लोगों को क्या संदिश देना चाहेगी ऐसे लोगों के लिए मैं यह करना चाहूँगी कि योग को सिफ मैं यह सोशल मेडिया मैं मैंने यह किया यहां इतना हुआ इतना हुआ मत रखे क्योंकि जर्णी चाहिए क्योंकि अगर आप उसको सीफ इतना है रखोगी कि नहीं मैंने एक बहुत आसन बहुत एडवांस तक कर लिया मतलब में बहुत जादा योगी हो गया यह सिद्धा- कि बहुत जादा दिखावे पर न जाते हुए खुद की चेतना पर खुद की आध्धात्मिक उन्नती पर आप यह करें कि आपका जितना अंदर से विकास रहेगा उतना ही आप बाहर विकास कर पाओगे जितना आपके अंदर में विच्छार एक रूप रहेगा वरना अगर आ आपके भी लाइफ में डिक्रेशन आना है फिर आपको भी हर कुछ जो कुछ सिचुएशन लाइफ में बाकी लोग कर रहे वो भी आपके लिए आने है तो अगर आप अपने अपको अलग करना चाहते है तो उसको वे आफ लाइफ बनाए तो निच्छी थी आप अपने कि हम समाज को एक जोड पा रहे है योग के माध्यम से बिलकुल आपका बहुत बहुत धनेवाद आपने काफी अच्छी जानकारी दी हमारे दर्शकु की नियमित योगा भास कैसा करना चाहिए प्राणायम कैसे करना चाहिए साथ ही इतनी भागदोड वाली जिन्दगी में दो मिनिट कैसे निकालने चाहिए ऐसी कई सारी बाते हमारे दर्शकु को बताई साथ ही डांस विद योगा ये नया कॉंबिनेशन बहुत ही अच्छा बताया आपका बहुत बहुत धनेवाद साथ हमारे स्टूडियो में और हमारे आपका किमती समय दिया इसके लिए मैं ब में लेंगे खास मुलाकात में किसी नए शक्स के साथ तो देखते रहें बीसीन नियूस नमस्कार